लो भाइयों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल में। आज हम पर बात करेंगे जो JHARKHANDT20 का आज के दिन का पहला मैच होगा, जो खेला जाएगा Singhbhum strikers versus Ranchi raiders के बीच में। तो इस मैच की मैं आपको पूरी की पूरी जानकारी दूंगा, बस आपको ये वीडियो अंत तक वॉच करना है, ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प पहुंचाएगा। सबसे पहले भाइयों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए और अगर आपने अब तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो सबसे पहले आपको टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लेना है। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर अगर आप कमेंट सेक्शन में जाओगे इसी वीडियो के तो जो सबसे पहला कमेंट आपको मिलेगा टॉप पर पिन किया हुआ, उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। बात करेंगे यहाँ पर मैच के बारे में, तो मैच नौ बजे स्टार्ट होगा सुबह। मैच खेला जाएगा J S C A international stadium complex Ranchi में। एक बैलेंस सरफेस है बैट्समैन और बॉलर दोनों के लिए। एवरेज स्कोर 140 से 160 के बीच में आपको देखने को मिल जाएगा। अब तक यहाँ पर चार मैच हुए और चारों के चारों में चेज हुआ है, मतलब यहाँ पर चेज करने वाली टीम को अब तक एडवांटेज रहा है। पहले बात करेंगे रांची रेडर्स की टीम की, तो इनकी टीम ने दो मुकाबले खेले और दोनों के दोनों यहाँ पर जीते हैं। इनकी तरफ से ओपन करेंगे अरविंद कुमार और अर्नव सिन्हा। अरविंद कुमार की बात करूँ, पहले मैच में तीस रन है, दूसरे में नौ रन है और लास्ट सीजन भी बहुत अच्छा रहा था इनका, नौ में दो सौ नौ रन, तेईस का एवरेज था। लेकिन मैं कंसिस्टेंट थोड़े कम रहते हैं, मतलब एक बड़ी पारी खेलते हैं उसके बाद में फेल हो जाते हैं, लगातार रन बहुत कम बनाते हैं। अर्नव सिन्हा दस और तैंतीस not out हैं, टीम की कप्तानी भी अभी कर रहे हैं। आठ मैच में एक सौ सत्ताईस रन इनका लास्ट सीजन का रिकॉर्ड है। फिर आएंगे ऐसे रॉबिन मिंज, जिनको देखो स्मॉल लीग में भले ही इग्नोर कर देना, लेकिन जीएल के एक अच्छे प्लेयर है, क्योंकि पहले में एक और दूसरे में बारह not out किए हैं। लेकिन आप इनका ओवरऑल क्लब के लिए रिकॉर्ड देखोगे ना, इक्कीस मैच में आठ सौ चौरासी रन, पचपन का एवरेज है, तो जीएल में रख सकते हो मेरे हिसाब से। फिर आएंगे ऐसे आयुष कुमार, पहले में सात, दूसरे में बैटिंग नहीं आई थी, नौ मैच में एक सौ पंद्रह रन, उन्नीस का एवरेज, एक विकेट एक ओवर डाल के इनका लास्ट सीजन का रिकॉर्ड है। सचिन यादव पहले में चौबीस रन एक विकेट है, तीन ओवर डाल के, दूसरे में एक विकेट है, तीन ओवर डाल के, तो मतलब नंबर छः के करीब बैटिंग कर रहे हैं, प्लस तीन ओवर भी डाल रहे हैं, तो इंपॉर्टेंट तो रहने चाहिए। फिर आएंगे ऐसे एम डी कोनेन कुरैशी, पहले मैच में दो विकेट है और दूसरे में एक विकेट है। अपने क्लब के लिए नब्बे मैच में दो सौ बाईस सौ चौवन रन, अट्ठाईस का एवरेज, साठ विकेट इनके नाम है। फिर आएंगे ऐसे हिमांशु एस, चार और नौ बैटिंग है। और हर्ष राणा पहले में बीस रन एक विकेट है, दूसरे में एक विकेट है और इनका लास्ट सीजन का रिकॉर्ड ठीक ठाक था, सात मैच बयालीस रन एक विकेट था, नौ ओवर डाल के। लास्ट सीजन उतनी बॉलिंग इनको नहीं मिल रही थी। अभिषेक यादव पहले में दो विकेट है, दूसरे में विकेट लेस थे, क्योंकि दूसरे में सिर्फ दो ओवर डाले थे और लास्ट सीजन ग्यारह मैच में बारह विकेट थे।
अजय सोनू टी पहले में एक विकेट, दूसरे में दो विकेट है। लास्ट सीजन मैंने आपको बोला था भले ही विकेट ना मिला हो लेकिन ओवर सोलह डाले थे, मतलब लास्ट सीजन भी बॉलिंग तो इनको मिल रही थी। अमन कुमार सिंह पहला मैच खेले नहीं, दूसरे में विकेट लेस थे, छब्बीस मैच में छत्तीस विकेट इनका क्लब का रिकॉर्ड है। तो अभी के लिए जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है स्मॉल लीग के लिए वो मेरे हिसाब से यहाँ पर रहेंगे। देखो अरविंद कुमार, अर्नव सिन्हा, रोबिन मिंज को अगर आपको बड़ा रिस्क लेना है तो रख सकते हो, अदरवाइज छोड़ देना। और फिर अपन यहाँ पर बॉलर्स में चलेंगे तो यहाँ से सचिन यादव है, एम डी कुनैन क्रेशी हैं, हर्ष राणा हो गए, इनके अलावा अजय सोनू टी या अभिषेक यादव में से कोई एक। तो पाँच छः प्लेयर आप इनकी टीम के रख सकते हो। और बेंच पर जो भी प्लेयर है इनमें से अगर कोई खेलेगा तो उसके स्टेट्स आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल ही जाएंगे। स्टार्टिंग के ओवर डालेंगे हर्ष राणा और अमन सिंह, डेथ के ओवर डालेंगे हर्ष राणा, सचिन यादव, अजय सोनू टी। तो ये तो बात हो गई यहाँ पर एक टीम की। अब बात करेंगे यहाँ पर जो दूसरी टीम है सिंहभूम स्ट्राइकर्स की टीम। एक मैच खेली है और वो मैच इनकी टीम यहाँ पर जीती है। ओपन किया था आर्यमन सेन और हिमांशु के आर ने। तो देखो आर्यमन सेन ने सैंतीस रन की पारी खेली थी, लास्ट सीजन में अच्छा खेले थे, नौ मैच दो सौ दो रन इंपॉर्टेंट है। हिमांशु के आर पहले मैच में बाईस रन करके आउट हो गए थे, तीस बॉल पे बनाए थे, मतलब थोड़ा स्लो बैटिंग की थी। ओवरऑल आठ मैच में उनासी रन, दस विकेट इनके नाम है क्लब लेवल पे। मोहित कुमार पहले मैच में तीस रन किए प्लस दो ओवर भी डाले, मतलब एक विकेट भी था। और ये अगर नंबर तीन पर बैटिंग करता है प्लस कम से कम दो ओवर भी डालता है तो अच्छा प्लेयर है यार, क्योंकि लास्ट सीजन भी नौ मैच में दो सौ बारह रन, एक विकेट इनके नाम था। सुमित कुमार ने लास्ट मैच में बहुत ही ज़्यादा हार्ड हिटिंग वाली पारी खेली थी, छियासी not out की, नौ मैच में एक सौ इक्यासी रन इनका पुराना रिकॉर्ड है। बाल कृष्णा, अब देखो आज ना इनको लोग इग्नोर करेंगे, लेकिन ये बहुत शानदार ऑलराउंडर है। पहले मैच में भले ही छः रन जीरो विकेट था, लेकिन आप इसका रिकॉर्ड देखो, लास्ट सीजन दस मैच में दो सौ रन और दस विकेट थे तीस ओवर डाल के, मतलब बैटिंग भी अच्छी की थी और बॉलिंग भी अच्छी की थी। तो इसको मैं तो आज टीम में यहाँ पर रखने वाला हूँ। हिमांशु गुप्ता पहले मैच में बैटिंग नहीं आई, अमर अमरदीप सिंह की भी पहले मैच में बैटिंग नहीं आई, लास्ट सीजन चार मैच में सात रन थे। मोनू कुमार भाई आईपीएल खेल चुका है बंदा चेन्नई के लिए, एक विकेट मिला था पहले मैच में इसको चार ओवर डाल के, बॉलिंग अच्छी करवा रहा था, बहुत अच्छी लाइन लेन डाल रहा था, बस विकेट थोड़े कम मिले थे। उन्नीस में उनतीस मैच में सैंतीस विकेट इनका टी ट्वेंटी अच्छे लेवल का रिकॉर्ड है। रवि यादव पहले मैच में एक विकेट था, लास्ट सीजन आठ मैच में छः विकेट्स थे। ऋषु चौहान चार ओवर डाले, रन काफ़ी ज़्यादा दिए, विकेट नहीं मिला था। क्लब के लिए बाईस मैच में इकतीस विकेट है। और सोनू के आर सिंह पहले मैच में विकेट लेस भले ही रहा हो, लेकिन एक बहुत अच्छा बॉलर है, क्योंकि लास्ट सीजन नौ मैच में चौदह विकेट थे, तो पिक कर सकते हो। अभी के लिए इंपॉर्टेंट है देखो आर्यमन सेन, मोहित कुमार, सुमित कुमार, बाल कृष्णा और इनके अलावा नीचे यहाँ पर चलूँ तो चार बॉलर्स हैं। इनमें से एक तो मोनू कुमार को रखूँगा, इसके अलावा एक और रखना है तो आप सोनू के आर या फिर रवि यादव में से किसी एक को अभी के लिए रख लेना। बेंच पर जो भी प्लेयर है इनमें से अगर कोई खेलता है उसके स्टेट्स आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। स्टार्टिंग के ओवर डालेंगे मोनू कुमार, बाल कृष्णा, रिशु चौहान। डेथ के ओवर डालेंगे बाल कृष्णा, मोनू कुमार और रिशु चौहान। तो एनालिसिस वाला जो पार्ट है इस मैच का वो हो चुका है कंप्लीट। अब बात करेंगे यहाँ पर डेमो टीम की। तो देखो विकेट कीपिंग सेक्शन से मैंने अभी के लिए रखा है अरविंद कुमार और सुमित कुमार, दोनों को मैंने यहाँ पर रखा हुआ है। बैटिंग सेक्शन से मैंने रखा है आर्यमन सेन, अर्णव सिन्हा, अभिषेक यादव को। ऑलराउंडर सेक्शन से रखा है हर्ष राणा, बाल कृष्णा और मोहित कुमार को। और बॉलिंग सेक्शन से रखा है सचिन यादव, अजय सोनूटी और मोनू कुमार को। तो ये मेरे अभी के लिए ग्यारह प्लेयर्स यहाँ पर रहने वाले हैं। कैप्टन मेरे यहाँ पर रहेंगे बाल कृष्णा, वाइस कैप्टन हर्ष राणा है। लेकिन ये फाइनल टीम नहीं है, जो भी इस मैच की फाइनल टीम होगी वो आफ्टर टॉस आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में सबसे पहले कमेंट में मिल जाएगा। तो thank you भाई, अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना। Thank you.